क्वेश्चन है three root three sec theta plus four tan theta upon में three tan theta plus root three sec theta. इसको सॉल्व करना है, कैसे सॉल्व करेंगे? देखो यहाँ पर बटे में वन है, हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये निकल कर आएगा three root three sec theta plus में फोर टेन थीटा बराबर में आ जाएगा थ्री इंटू टू, ये कितना हो जाएगा सिक्स हो जाएगा ना, सिक्स टेन थीटा, और ये कितना हो जाएगा two root three sec theta plus में two root three sec theta. अब जो सेक थीटा है उसको एक तरफ ला देंगे, जो टेन थीटा है उसको एक तरफ ला देंगे। अगर मैं टेन थीटा को इधर लाऊं और सेक थीटा को मैं उधर लेके जाऊं तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टू टेन थीटा माइनस होगा तो two tan theta equals to ये उधर जाएगा तो ये भी माइनस होगा तो ये हो जाएगा रूट थ्री सेक थीटा, ठीक है। और टेन थीटा अपॉन में अगर मैं यहाँ से सेक थीटा करूँ तो ये क्या हो जाएगा, चेंज इसको करना पड़ेगा ना, ऐसे करते हैं टेन थीटा अपॉन में सेक थीटा करते हैं, टेन थीटा अपॉन में सेक थीटा, ये क्या है रूट थ्री है और ये टू यहाँ पर चल जाएगा क्या बट्टे में चल जाएगा। अब इस टेन थीटा को मैं चेंज कर सकता हूँ साइन थीटा अपॉन में कोस थीटा पर, और इस सेक थीटा को चेंज कर सकता हूँ वन अपॉन में कोस थीटा से। अब देखोगे तो कोस थीटा से कोस थीटा कैंसिल आउट हो जाएगा, यानी कि यहाँ से साइन थीटा इक्वल्स टू हमें निकल कर आ गया रूट थ्री अपॉन में टू, और ये किसके बराबर होता है साठ डिग्री के बराबर होता है, ठीक है। मैं इसको मिटा देता हूँ। अब देखो थीटा की वैल्यू साठ डिग्री आ गई, हम इस पर पुट कर देंगे। कॉस सिक्सटी क्या होता है, कॉस सिक्सटी होता है वन अपॉन में टू, तो वन अपॉन में टू जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।